देखिए एक वेक्टर का क्वेश्चन है, क्या क्वेश्चन है समझिएगा। Let a vector equal to i plus 4j plus 2k, b vector equal to 3i minus 2j plus 7k and c vector equal to i minus j plus 4k. If a vector d satisfy d cross b equal to c cross b and d dot a equal to 24, then mod of d square. यानी आपको d vector पता करना है। अब देखिए क्या क्या गिवन है, ये समझाने के लिए लिखता हूँ, आप डायरेक्ट क्वेश्चन करिएगा। I plus four j plus two k, b vector है three i minus two j plus seven k and c vector है two i minus j plus four k. अब d vector को आपने मान लिया x i plus y j plus z k. अब आपसे बोला जैसे a डॉट d 24 है, तो एक इक्वेशन तो यहाँ बना ही लीजिए आप। तो a डॉट d मतलब x plus four y plus two z equal to twenty four, और ये एक इक्वेशन देके छोड़ दिया। अब आपके पास एक रिजल्ट और है कि d cross b equal to c cross b is means कि d cross b minus c cross b equal to zero, या आप लिख सकते हैं d minus c cross b equal to zero vector. अब वेक्टर में क्या होता है कि अगर a cross b, a cross b equal to zero तो a पैरेलल टू बी होता है, राइट। और इसका मतलब a वेक्टर को आप लेमडा b लिख सकते हैं, यानी आप यहां पर d माइनस सी वेक्टर को लेमडा टाइम्स ऑफ b या करस्पॉन्डिंग रेशियो इक्वेट कर सकते हैं। तो d माइनस सी मतलब हो गया c के साथ सब्ट्रैक्ट कर दीजिए तो x minus two into i, ठीक है। अब d है y और ये माइनस माइनस प्लस हो जाएगा तो हो जाएगा y प्लस वन इंटू j और ये है फोर, तो z minus four into k, this equal to lambda times of b vector. तो b वेक्टर कितना है, b वेक्टर है three i minus two j plus seven k. तो x minus two equal to three lambda, y plus one equal to minus two lambda और z minus four equal to seven lambda. यानी x की वैल्यू है three lambda plus two, y की वैल्यू है minus two lambda minus one और z की वैल्यू है four plus seven lambda, right. अब ये वैल्यू को जब हम यहां रखेंगे तो हमें मिलेगा लेमडा, और वो लेमडा जब आप यहां रख देंगे तो आपको d वेक्टर मिलेगा और फिर उसका मॉड लेना है। यानी प्रोसेस क्वेश्चन टाइम थोड़ा सा तो ले गई, टाइम कंज्यूम तो करेगी, पर और कोई तरीका आप करोगे नहीं तो आप ये, अब आपने वैल्यू रखी तो जब वैल्यू रखेंगे तो देखिए क्या होगा, x की जगह रखा आपने थ्री लेमडा प्लस टू, प्लस फोर है तो आप प्लस फोर है तो अगर फोर टाइम्स करिए तो minus eight lambda minus of four, plus two z है तो eight plus fourteen lambda, this should be twenty four. तो ये देखिए ये हो गया सेवनटीन लैम्डा और ये माइनस एट तो नाइन लैम्डा, राइट। यहाँ पर ये टू है, ये एट है तो टेन माइनस फोर सिक्स तो मिलेगा एटीन। तो इसका मतलब लैम्डा की वैल्यू आ गई टू और लैम्डा की ये टू वैल्यू यहाँ रख दीजिए तो x आ गया एट, y आ गया माइनस ऑफ फाइव और z आ गया फोर्टीन प्लस फोर एटीन। इसका मतलब आपके पास एक d वेक्टर जो था वो कंप्लीटली निकल के आ गया। तो d वेक्टर क्या आ गया, eight i minus five j plus eighteen k. अब आपको ये नहीं पूछा बल्कि इसका मॉड पूछा है, तो mod of d square equal to sixty four plus twenty five plus three twenty four, right. तो अब आपको ऐड करना है तो अब आप ऐड कर दीजिए तो कितना आ जाएगा ये आंसर। देखिए यूनिट डिजिट से भी काम हो जाएगा, एट प्लस फाइव थर्टीन तो थ्री आना चाहिए पर थ्री सभी में कोई दिक्कत नहीं है, है ना। फिर कितना हो जाएगा two plus two four plus six ten zero one, और ये हो जाएगा टू प्लस थ्री, ये थ्री है तो ये हो जाएगा फोर, तो four one three is a right answer. तो क्वेश्चन को अगर ढंग से समझ के करेंगे तो आप इजीली हैंडल कर सकते हैं, बस शर्त है कि आपको पता होना चाहिए कि आपको फाइंड क्या करना है।